हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 Lesson 16 खानाबदोश साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे। ये जो आपका MA History का MHI-01 है, उसके अंदर में हमने खानाबदोश जो चैप्टर था वो हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था। ठीक है, स्टार्टिंग के अगर आप लेसन्स देखोगे तो उसके अंदर में ही पढ़ा था। अगर मैं थोड़ा डिटेल में बताऊँ तो स्टार्टिंग के लेसन्स में हमने पढ़ा कि मानव का आरंभ कैसे हुआ, ठीक है, मानव की उत्पत्ति कैसे हुई, जिसमें हमने पढ़ा होमो सेपियंस, होमो एरेक्टस, ठीक है, किस तरह से मानव बढ़ता गया, चिंतनशील मानव कैसे बना, ये हमने पढ़ा सिंपल सी। उसके बाद हमने पढ़ा कि मानव का जो जीवन था, आरंभिक जीवन, वो किस प्रकार से स्टार्ट हुआ, ठीक है, जिसके अंदर में सबसे पहले मानव एक संग्रहणकर्ता के तौर पे जीवन व्यतीत कर रहा था। संग्रहणकर्ता कौन होता है? जो इकट्ठा करता है सामानों को, ठीक है, किसी भी तरह की चीज़ों को इकट्ठा करता है उसे हम संग्रहणकर्ता करते हैं। किसी भी तरह की चीज़ क्या होती है, तो यहाँ पे खाना स्पेशली हम बात करें तो भोजन को इकट्ठा करता है, उसको हम संग्रहणकर्ता कहते हैं। तो स्टार्टिंग में मानव एज ए शिकारी या फिर संग्रहणकर्ता के तौर पे जीवन व्यतीत कर रहा था। शिकारी करता था, शिकार करके लाता था, उसको खाता था। शिकार भी क्या करता था, तो छोटे जानवरों का शिकार किया करता था। तो ये आरंभिक समय की हम बात करते हैं। फिर उसके बाद धीरे धीरे अगर हम इनका नाम देखें किस तरह से चीज़ें बदल रही थी, तो तीन ग्रुप में बढ़ते चले जाते हैं समय के साथ साथ। पहला ग्रुप का नाम आ जाता है यहाँ पर खानाबदोश, जिसे हम कहते हैं खानाबदोश, ठीक है, यहाँ पे आपका ये वाला खानाबदोश। दूसरा आ जाता है पशुपालक खानाबदोश, यहाँ पे पशुपालक पशुपालक खानाबदोश आ जाता है। और तीसरा जो ग्रुप आता है उसे हम कहते हैं कृषक, ठीक है, कृषक किसान। अब देखो ये तीन सेगमेंट में कैसे बढ़ता चला गया। पहला जो सेगमेंट था वो खाना बदोशों का रहा और पशुपालकों का रहा, ठीक है, जो लोग सिर्फ एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे, ठीक है। खानाबदोश होता क्या है? खानाबदोश जो होते हैं घूमतू लोगों को कहा जाता है। घूमतू कौन होते हैं? जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं, ट्रैवल करते रहते हैं, उन्हें हम खानाबदोश के तौर पर कहते हैं, ठीक है। तो खानाबदोश घूमतू लोग हुए। तो जो घूमतू लोग थे, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर रहे थे, आज यहाँ पर हैं कल वहाँ पर है, तो उनको हम खानाबदोश के तौर पे कहते थे। उनका जो स्थायी निवास नहीं हुआ करता था, ठीक है, वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे। घूमने का मेन रीजन क्या होता था, तो खाने की खोज में। जैसे ही मौसम परिवर्तन हुआ, ठीक है, जलवायु में परिवर्तन हुआ, कहीं पे सूखा पड़ा, कहीं पे बाढ़ आया, तो वहाँ पे फल नहीं है, फूल नहीं है, जानवर नहीं है, पानी नहीं है, तो उसके हिसाब से एक जगह से दूसरी जगह वो परिवर्तित होते रहते थे, जगह को बदलते रहते थे, वो खानाबदोश कहलाए। पशुपालक खानाबदोश कौन थे? जो कुछ जानवरों को पाला करते थे, पालतू बनाते थे और जानवरों के साथ में एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। मेनली कौन से जानवर होते थे? तो स्टार्टिंग में ये देखा गया कि सुअर या फिर कुत्तों को उन्होंने पाला, भेड़ बकरी को पाला। रीजन क्या होता था, कुत्ते होते थे या सुअर होते थे, वो इंसानों के बचे हुए खा लेते थे, बचा खुचा जो होता था घर का वो खा लेते थे, तो उनके लिए कोई स्पेशल से इंतजाम नहीं करना पड़ता था खाने का। और जो भेड़ बकरी हुआ करती थी उनको ये ज़रूरत के समय पे ये खुद भी खा सकते थे, ठीक है, ज़रूरत पड़ने पे खा सकते थे। तो ये चीज़ें रही थी, तो पशुपालक खानाबदोश बना। और ये भी खानाबदोश के अंदर में आता है, जैसे पशुपालक मतलब तो हो गया पशु को पालने वाला, और खानाबदोश मतलब घूमने वाला। तो पशुओं के साथ घूमने वाला क्यों? तो क्या होता था, जानवरों का कई बार होता था चारा, भाई अगर आप जानवर पाल रहे हो तो उसका चारा खाने का भी तो इंतजाम करोगे ना। तो कई बार क्या होता था, चारा खत्म हो गया, चारा नहीं है, तो ये चारगाह की खोज में एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह इस तरह से ट्रैवल करते रहते थे। तो ये कहलाए पशुपालक खानाबदोश, ठीक है, समझ में आता है। अब तीसरा जो हमारा वर्ग आता है वो कहलाता है कृषक, ठीक है, तीसरा वर्ग को हम कहते हैं कृषक। ये क्या होता है कि जैसे अब देखो थोड़े थोड़े जानवर क्या हुआ, इन्होंने बड़े जानवर पालना शुरू किया, जिसमें गाय हो गया, भैंस हो गया, इस तरह के जानवर पालना शुरू किया, ठीक है। तो ये क्या होते थे, थोड़े बड़े जानवर होते थे। इनका प्रेगनेंसी पीरियड भी, जो गर्भवती व्यवस्था होता है उसके अंदर में भी ये थोड़ा लंबा टाइम लेते थे, ठीक है। और ये दूध दूध देते थे तो इनको बार बार एक जगह दूसरी जगह लेके जाना कठिन होता था, इनके लिए एक जगह स्थायी इंतजाम करना पड़ता था, ठीक है। तो ये धीरे धीरे ना, जैसे मान लो ये एक समूह में, एकदम कबीलों में समूह में घूमते थे सारे लोग, ठीक है। तो जैसे मान लो ये पचास लोगों का समूह है, तो क्या होता था जब आगे ट्रैवल करते थे तो दस लोग रुक गए अपने गाय भैंस के साथ में, वहीं पे रहने लगे। धीरे धीरे खेती का कुछ इंतजाम करने लगे। अब खेती में भी क्या होता था, टाइम पीरियड लगता था कि भाई छः महीने का टाइम है, तीन महीने का टाइम लगना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा। और जो पशुपालक खानाबदोश होते थे या फिर खानाबदोश होते थे वो इस तरह से जी नहीं रुकते थे, ठीक है। तो वो जो लोग रुकना शुरू किए वो धीरे धीरे करके कृषक में बदलते चले गए, वो कृषि करने लगे, ठीक है। उन्होंने जमीन पर आधिपत्य किया, वो कृषि करने लगे और एक ही जगह स्थायी निवास बनाकर रहने लगे। इनका भी स्थायी निवास नहीं होता था, इनका भी स्थायी निवास नहीं होता था, ठीक है। ये समझ में आता है, बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने आपको ये समझाया। अब देखो हम इस चैप्टर के ऊपर में आते हैं। यहाँ पे हम चैप्टर के अंदर में बात करने वाले हैं खानाबदोश साम्राज्य के बारे में। अब मैं आपको कह रहा हूँ कि इनका कोई स्थायी निवास होता नहीं था, तब इनका साम्राज्य कैसे स्थापित हुआ। तो दोस्तों यहाँ पर पूरे बुक के अंदर में आपको यूरेशिया के बारे में पढ़ना है, ठीक है। यूरेशिया, यूरेशिया, यूरेशिया क्या है, तो एशिया प्लस में यूरोप, यूरोप प्लस में एशिया को मिला के हम यूरेशिया कहते हैं। तो यूरेशिया के अंदर में कई सारे अंपायर बने, अंपायर मतलब साम्राज्य बने, ठीक है, जो खाना बदोश घूमतू लोगों के द्वारा बनाया गया, ठीक है, कबीलों के द्वारा बनाया गया, ठीक है, स्थायी कबीलों के द्वारा, जिसमें से एक वन ऑफ द फेमस जो अगर मैं बात करूँ तो मंगोलिया साम्राज्य की हम बात करते हैं। ऐसे दोस्तों ये जो चैप्टर है आपका 16 चैप्टर खानाबदोश साम्राज्य, ये कुछ खास नहीं, इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें से कुछ क्वेश्चंस उस तरह के नहीं बनते, लास्ट फाइव इयर्स में कोई क्वेश्चंस पूछे नहीं गए हैं, बट फिर भी आपके नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए कि चैप्टर में आपको पढ़ना क्या है, ठीक है। इसके लिए मैं ये करवा रहा हूँ आपको चैप्टर, ठीक है। तो हम यहाँ पे यूरेशिया के बारे में पढ़ते हैं, जहाँ पे अलग अलग साम्राज्यों के बारे में हमें पता चलता है। अगर मैं इसके क्वेश्चंस की बात करूँ कि क्या क्वेश्चंस हमें इस चैप्टर के अंदर में पढ़ना है, तो यहाँ पे टोटल चार क्वेश्चंस आते हैं। चार क्वेश्चन कुछ इस प्रकार के हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन कहता है सभ्यताओं का विकास किस प्रकार से हो रहा था, ठीक है, किस तरह से आगे बढ़ रहे थे, ठीक है। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है भौगोलिक विशेषता, किस तरह से उनकी भौगोलिक विशेषता थी, ठीक है, किस तरह से वो आगे बढ़ना शुरू किया उन्होंने, देशांतर कैसे शुरू हुआ ये। तीसरा आ जाता है स्टेप्स के मैदान, जो स्टेप्स क्या होते हैं, तो जो बड़े बड़े घास के मैदान हुआ करते थे वो उसको हम स्टेप्स कहते हैं। तो यहाँ पे कहता है प्राकृतिक और प्रवृत्ति के बारे में हमें बताना है। और चौथा क्वेश्चन आ जाता है खानाबदोश समूह को लेकर कि किस तरह से उन्होंने साम्राज्य स्थापित किया, ठीक है। तो ये चार क्वेश्चन आते हैं, कुछ खास क्वेश्चन है नहीं। अगर मैं नॉर्मली बात करूँ इनके बारे में, क्वेश्चंस के बारे में, तो यहाँ पे हमें ये देखने के लिए मिलता है कि जो ये पूरे घूमतू लोग थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे। अब जैसे क्या होता था, इनका भौगोलिक परिवेश भी क्या था, यूरेशिया महाद्वीप के पृथ्वी का सबसे बड़ा भूगोल क्षेत्र था। एक तरह से अगर देखा जाए तो सबसे बड़े महाद्वीपों को बनाकर मिलाकर बनाया गया था, ठीक है, मतलब नाम से जाना जाता था और सबसे बड़ा महाद्वीप के तौर पर देखा गया, ठीक है। विशाल भू क्षेत्र इसके कंट्रोल में आता था, ठीक है। आज के हिसाब से देखा जाए यूरेशिया का तो बहुत बड़ा हिस्सा आ जाता था, ठीक है, जिसमें हर तरह के जो वातावरण था ना, जलवायु परिवर्तन का चीज़ें देखने को मिलता था, ठीक है, डाइवर्सिटी, विविधता, जलवायु में विविधता वो हमें देखने के लिए मिलता था। अब ये कबीलों में क्या होता था कि जैसे मान लो आप यहाँ पर रह रहे हो, ठीक है, यहाँ पे रह रहे हो, अब घूमतू कबीले यहाँ से घूमते हुए आपकी जगह पे आए तो ये थोड़ा सा जगह में रहने लगे, धीरे धीरे देखा इन्होंने आपके पास ज़्यादा चीज़ें हैं, आपस में टकराव भी होता था, ठीक है, टकराव होता था तो ये आपके जगह पे जीत गए, जो जीता उसने कब्जा कर लिया, ठीक है, तो वो अपनी ज़मीन को बढ़ा लिया कि यहाँ तक ये मेरा कब्जा है, ठीक है। वो जो बढ़ाने के बाद ही नहीं होता था कि ये मेरा इस तरह से, जैसे मान लो भारत और पाकिस्तान की लड़ाई हुई, भारत और चीन की लड़ाई हुई, तो चीन ने हमारा कुछ सियाचिन वाला साइड वाला कब्जा कर लिया, ठीक है। पाकिस्तान की लड़ाई हुई तो घुसे तो चीन हमारा और कश्मीर का हमारा थोड़ा सा हिस्सा पीओके उन्होंने ले लिया, ठीक है। वो इस तरह से लेकर अपने कंट्रोल में नहीं रखते थे। वो करते क्या थे कि जिस जगह को जीत गए वहाँ पे अपने ही बंदे को खड़ा कर दिया, भैया से तुम इस जगह को देखोगे, ठीक है, तुम अपना है, नाम अपना कर दिया और निकल गए वो, ठीक है, इस तरह से होता था। वो फिर आगे अपना लेके बोरिया बिस्तर लेकर आगे चले गए, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें होती थी और ये घूमतू लोगों का यही इनका मतलब पूरी इस तरह से चीज़ें चल रही थी। अगर आज के समय भी हम करंट सिनेरियो की बात करें तो भारत के अंदर में कई जगहों पे आदिवासी समूह मिलता है, ठीक है, कबीले मिलते हैं। खासकर अगर आप राजस्थान की बात करो, राजस्थान के अंदर में कई सारे जो लोहार जो जाति हैं, ठीक है, गडरी कहते हैं, जो लोहार कहते हैं, वो क्या करते हैं अलग अलग जगहों पे, पूरे ऑल ओवर इंडिया में अलग अलग जगहों पे तीस बत्तीस चालीस लोगों का समूह होता है उनका, ठीक है, कबीला होता है। अलग अलग जगह पे जाते हैं, लोहे के हथियार औजार बनाने काम करते हैं, ठीक है। वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर रहे होते हैं, ठीक है, उनका कोई ठर ठिकाना नहीं है, आज यहाँ है कल वहाँ है। और आपके घर के आसपास में भी, शहर में भी आप देखोगे कहीं पे ना, तो वो आपको कहीं ना कहीं दिख ही जाएंगे, ठीक है। जिस जगह मैं रहता हूँ ना, मेरे घर से चार से पाँच किलोमीटर दूरी पे वो सारे मुझे दिखते हैं, ठीक है। राजस्थानी लोग हैं, उनका पहनावा उस तरह का, बातचीत करोगे वो बताएंगे हाँ ये ऐसे यहाँ से हम आए, पहले यहाँ थे, ठीक है। तो कम से कम ना अगर किसी भी छोटे दस साल के लड़के से ही पूछोगे ना जो बोलना जानता है, वो भी बता देगा कि मैं पचास जगह घूम चुका हूँ, ऐसे ऐसे करके यहाँ तक आया हूँ, ठीक है। मैंने बात किया, अभी कभी अगर मौका मिले तो करना। तो इस तरीके से चीज़ें होता है। तो यहाँ पर अगर हमें इनके जो मेनली यहाँ पे जो आपको इस बुक में पढ़ने वाला है, जो चीज़ें अच्छी हैं, जो आपको जानना चाहिए, वो मैं आपको बता दूँ। तो इनके जो साम्राज्य किस तरह से बना, ठीक है, किस तरह से इन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार किया, कौन-कौन से साम्राज्य आए, ठीक है, उसके बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे साम्राज्य का कालुक्रम, जो मतलब यहाँ पे कला कलानुक्रम, ठीक है, कौन-कौन से राजा, कौन-कौन से वंश बनते गए, वो हम जानेंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा इसको पढ़ते हैं।
देखो यहाँ पे पहला साम्राज्य के तौर पे जो देखा गया भारोपीय युग के तौर पे हम जिसे कहते हैं, 4000 ईसा पूर्व में शुरू होता है, 300 ईसा पूर्व तक ईसा तक चलता है। इसकी जो भाषा थी भारोपीय लोग बोलते थे, जो लोग वहाँ पे कबीले थे वो भारोपीय भाषा बोलते थे। वो एक कठिन घूमतू जीवन जीते थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमने का जीवन जीते थे। काले सागर और तटीय पर्वत इलाकों के आसपास में रहते थे, ठीक है। और आज को आज के हिसाब से देखें तो आधुनिक यूक्रेन, जो अभी यूक्रेन का वॉर चल रहा है, आधुनिक यूक्रेन से लेकर चीन तक के ना, मतलब पूरे जो आप देखोगे ना यूक्रेन का अगर मैप आप देखोगे कभी, ठीक है, तो यूक्रेन और रसिया के बीच में ना यहाँ पे एक काला सागर है, ब्लैक सी जिसे हम कहते हैं, ठीक है। अगर अभी आप करंट जो सिनेरियो है यूक्रेन और रसिया का, अगर आप वॉर देख रहे होगे तो वहाँ पे ब्लैक सी करके एक जगह है वहाँ पे, तो काले सागर से लेकर चीन तक का हिस्सा जो था ना पूरा भारोपीय युग के अंदर में आता है, ठीक है। यहाँ पे अलग अलग वंश हुए, ठीक है, जिसमें अलान, अलना, सांक, ऐसे ऐसे करके अलग अलग भाषाई लोग हुए, भाषा के आधार पर बढ़ते थे, ठीक है, वंश के आधार पर, भाषा के आधार पर ये बढ़ते चले जाते थे। तो इस तरह के जो लोग हुए इनका जीवन काल इस तरह से रहा, यहाँ तक इन्होंने शासन किया। शासन जैसा कुछ नहीं होता था, वो एक ग्रुप होता था, ठीक है, ग्रुप के नाम से जाना जाता था। जैसे मान लो अब आप स्कूल के अंदर में या फिर आप अपने गांव में हो तो गांव में एक जातिवाद के आधार पर बहुत ज़्यादा चलता है। जैसे मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ तो वहाँ पे जातिवाद मतलब अपने अंतिम चरण पर है, ठीक है, अंतिम चरण मतलब एकदम टॉप पे है, ठीक है। तो जैसे मैं राजपूत हूँ, ठीक है, तो अगर मान लो राजपूत का 20 लोगों का समूह बना, ठीक है, तो वो क्या होगा कि वो अपने आप को ना राजपूत के नाम से कहलाएंगे, ठीक है। वहीं पर अगर मान लो कोई ब्राह्मण है, पंडित है, तो वो अपने आप को ब्राह्मण के नाम से कहलाएगा। तो इस तरह से समूह होता था। तो वही इनके समूह का नाम क्या था, भारोपीय युग के नाम से जाना गया। भारोपीय भाषा, वो जो भाषा बोलते थे उसके नाम से जाना गया। भोजपुरी में बोल रहा हूँ तो भोजपुरी के नाम से, कोई हरियाणवी बोल रहा है तो हरियाणवी के नाम से, इस तरह से उनका समूह बनता गया। और उस समूह ने उस पर्टिकुलर रीजन के अंदर में इतने टाइम तक रेगुलेट किया किस तरह से रहना, उनका राज चला। उसके बाद जैसे ही ये खत्म होता है 300 में, वहाँ पे 250 ईसा पूर्व के बाद से 400 ईसा तक चलता है। जियांगू नू करके एक आती है, अलग वंश आती है, वो चलता है। यहाँ पे ज़्यादातर जो नाम है वो चाइनीज़ नेम मिलेंगे, जापानीज़ नेम मिलेंगे, ठीक है, जो अलग जो मतलब कबीलों वाले नेम है ना वो मिलेंगे। इनका जो था तुर्की भाषी कबीला थे, तुर्की बोलते थे, ठीक है। और पश्चिम की ओर से कुछ मतलब बात पश्चिम की ओर चले गए थे, धीरे धीरे पश्चिम की ओर बढ़ रहे थे, जिनका नेतृत्व अटिला ने किया था, अटिला नाम के अटिला ने किया था, ठीक है। और यूरोप में कहर बरसाया था इन्होंने, पूरे यूरोप को तहस नहस किया, ठीक है। और आज के जो मंगोलिया है उसमें संभवतः शक्तिशाली स्टेप्स संघ निर्मित किया था इन्होंने, ठीक है। जियोंगू नू करके जो थे, इन्होंने जो स्टेप्स होते हैं उसके अंदर में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली संघ के तौर पर निर्मित किया था। स्टेप्स होते क्या हैं, तो जो बड़े बड़े घास के जो मैदान होते हैं ना उसको हम स्टेप्स के तौर पर जानते हैं, ठीक है। अब ये धीरे धीरे क्या होता है कि देखो 155 इसमें उत्तरी जियोंगजू जो होता था नष्ट हो गया धीरे धीरे, क्योंकि वो पश्चिम की ओर बढ़ रहे थे। और जो नष्ट होता गया वहाँ पे मूल स्थान क्या था, वो मुगलों का जो मूल स्थान, ठीक है, मुगलों ने धीरे धीरे वहाँ पे करता चला, मुगल मुगल बढ़ते गए। जैसे मान लो ये पश्चिम की ओर बढ़ रहे थे तो जो उत्तर वाला इलाका था वो धीरे धीरे इनका कब्जे से हटता जा रहा था और ये आगे कब्जा करते जा रहे थे, पीछे वाला हटता जा रहा था। पीछे में किसका आधिपत्य बनता चला गया, मुगलों का बनता चला गया, ठीक है, मुगलों के जिनपिंग ने लिया, ठीक है, इस तरह से उनका स्थान लेते चले गए, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये आ जाता है। आगे मैं बात करूँ दोस्तों तो अगला आता है तुर्की खाने खानेट करके अगला आ जाता है अगला सेगमेंट, ठीक है, जिसमें 522 से 552 से लेकर 774 तक वो पूरा इनका चलता है, जिसमें पाँच सौ ईसा पाँच सौ बावन ईसा में तुर्की ने मंगोलों को जुआना नष्ट कर दिया, ठीक है, पीछे का जैसे मैंने होता है ना जुआना नष्ट किया, तो वहाँ से मतलब ये सारे एक दूसरे से रिलेटेड है, एक के बाद एक, एक के बाद एक, ऐसा करके, ठीक है। और वो सीधा वंश वंशज पर माना जाता था, मतलब जिन्होंने जिससे नष्ट किया गया, जिस हिसाब से नष्ट किया गया वो वंशज के आधार पर चला, ठीक है। और एक हिस्सा जिसे आवार, ठीक है, आवार के नाम से जाना जाता था, ठीक है, वो सातवीं शताब्दी में पश्चिम की ओर चले गए। जैसे अलग अलग यहाँ पे मैं जातियों की बात कर रहा हूँ, अलग अलग कबीलों की बात कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे अब यहाँ पे तीन लोग, तीन कबीले रहते हैं, चार कबीले रहते हैं, आप दूसरा कोई कबीला आया वहाँ पे रहकर अपना आधिपत्य करने लगा, तो जो लोग उनके साथ कंफर्ट थे वो तो रह गए, जो नहीं थे, जो वहाँ पे सूट नहीं कर पा रहे थे वो आगे बढ़ चले, दूसरी जगह चले गए, वो भी कब्जा करेंगे, ये करेंगे, उस तरह से वहाँ पे वो राज करेंगे। एक मूवी है, आप वेब सीरीज़ है पूरी, ठीक है, आप अगर देखना चाहो तो उसको देखना, बहुत अच्छी वेब सीरीज़ है, ठीक है। उसको कहते हैं किंग्स, किंग्स करके कुछ हैगा, जिसमें रैग्नारोक की कहानी है, ठीक है, किंगस्टोन ऐसा कुछ करके मूवी का नाम, वेब सीरीज़ का नाम है, ठीक है। उसमें रैग्नारोक, लॉर्ड रैग्नारोक की कहानी है, बहुत अच्छी है, मतलब उसके अंदर में आपको समझ में आएगा कि किस तरह से ना कब्जा होता था, किस तरह के बाद वंशवाद चलता था, मतलब एक के बाद दूसरा कबीला कैसे हुआ, ठीक है। रैग्नारोक की कहानी है, बहुत ज़बरदस्त, मैंने पूरी देखी है, सात सीजन है, मज़ा आएगा आपको देखने के लिए, बहुत सारी लर्निंग मिलेगी। इवन दो जैसे कि आपने बहुत बार सुना होगा अपने घर के अंदर में, स्टोरीज में और बुक्स के अंदर में, कि जो भी पहले आक्रमणकारी आया करते थे वो मंदिरों पे आक्रमण क्या करते थे, ठीक है, तो मंदिर पे ही क्यों करते थे, ठीक है, मंदिर सॉफ्ट टारगेट क्यों था उनका, ये सारा कुछ आपको वहाँ पे समझ में आएगा, ठीक है। तो आप वो वेब सीरीज जरूर देखना, ठीक है। लॉर्ड लॉर्ड रैग्नारोक की स्टोरी है पूरी, उसके अंदर में किस तरह से उनका पूरा चलता है, ठीक है, किंग स्टोन करके नाम है वेब सीरीज का, देखना। एक उदयी, ये यहाँ पे अगला, फिर इसके बाद आ जाता है, यहाँ पे अगला आ जाता है उदयी घुरु करके आ जाता है यहाँ पर साम्राज्य, जिसमें जिसको 744 में देखो, अब यहाँ पे 744 में इसका अंत होता है, यहाँ पे 744 से लेकर 840 तक ये चलता है, ठीक है। ये चचेरे भाई उदगुर के, मतलब ये सारे एक ही वंश के हैं, बस आगे पीछे अपना अपना करते गए, ठीक है। इन्होंने पदस्थ करके उनको हटाकर अपने स्थान पर से उसको आज मंगोलिया साम्राज्य के तौर पर, केंद्र के तौर पर लाया, ठीक है। तो इस तरह से धीरे धीरे बढ़ते हैं। फिर उत्तरी चीन के अंदर में स्टेप्स के राजशाही युग का शुरू हो जाता है, ठीक है, जो 840 से शुरू होता है और 1278 तक चलता है, 1206 तक चलता है, ठीक है। इस तरह से इनका चलता है, ठीक है। ये क्या था, तांग राजवंश के कमजोर पड़ने के कारण से यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है। अब धीरे धीरे ना ये राजवंश के आधार पर चलने लगता है, क्योंकि देखो जब इनका पावर बढ़ जाता है तो एक ही वंश का ज़्यादा समय तक राज होता है, तो उसके बाद उसका बेटा बनता है, फिर उसके बाद उसका बेटा बनता है। वो जो कबीला था ना वो धीरे धीरे क्या होता है, राजवंश में तब्दील हो जाता है, ठीक है। नॉर्मल सा ये चीज़ें चलने लगती है। उसके बाद इन सब के बाद जब इतना ज़्यादा फैल जाता है तो उसके बाद आता है मंगोलिया, जो विश्व साम्राज्य बना, उसका शुरुआत हो जाता है, जो 1206 से लेकर तेरह सौ अड़सठ तक चलता है, ठीक है, 1206 से लेकर 1368 तक। अभी तक जो भी जितने भी थे ना वो धीरे धीरे सिर्फ एग्जाम्पल दे रहे थे। जो खौफ असली पूरे वर्ल्ड में जो छाया ना, चंगेज़ खां के बारे में हम पढ़ते हैं, इन सब के बारे में पढ़ते हैं, वो मंगोलियाओं का था, ठीक है, जिनके बारे में हम कभी भी अगर भूले भी ना तो चंगेज़ खां जैसे जो महान शासक थे उनके बारे में नहीं बोलते। महान तो नहीं कह सकते क्योंकि देखो सबका अलग अलग देखने का पर्सपेक्टिव होता है। अगर आप मंगोल में जाओगे तो चंगेज़ खां को पूजा जाता है, ठीक है, उनके साम्राज्य के तौर पर। पर हमारे भारत के अंदर में, चीन के अंदर में कई जगह पे जहाँ पर उनका ना खौफ दिखता था, ठीक है, किस तरह से लोगों को उसने मारा है, अंधा करके मारा है एकदम, ठीक है, तो वो चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। चंगेज़ खां 1206 के अंदर में मंगोल पहुंचा और वहाँ पे पड़ोसी तुर्की कबीलों को एकत्रित किया उन्होंने, धीरे धीरे सबको मिलाया। और पहले क्या था, कबीले आपस में ही लड़ते थे, पर मंगोल खां ने क्या किया, ऐसा निकला कि वो ना जो लड़ने वाले तो उसको मार के ख़त्म किया और जो साथ देने वाले तो उसको इकट्ठा किया, सभी कबीलों को एक जोड़ा और इतने सारे कबीलों को वो एक करके ना बड़ा कबीला बना दिया उसने, और जहां मर्जी वहां पे आक्रमण करता था। उसका सपना ही था पूरे वर्ल्ड पे राज करने का, इस तरह से पूरा वो उसने किया, ठीक है। और मंगोल ने पूरा तातर कर दिया, पूरे मतलब इधर से उधर ना पूरे पूरे इलाके में मंगोलों का राज एक तरह से फैला दिया था उसने, ठीक है। जहाँ पे अगर आप बात करोगे तो फारस हो गया, मेसोपोटामिया हो गया, दक्षिणी चीन हो गया, ठीक है। अगर खानाबदोशी साम्राज्य रूस की कब्जा कर 1240 में उसने रूस कब्जा कर लिया था, फारस और मेसोपोटामिया पे बारह सौ अंठावन में कब्जा कर लिया था, दक्षिणी चीन पे 1278 में कब्जा कर लिया था, ठीक है, कब्जा जमा लिया था। और मंगोलियों का जो आधिपत्य था इस्लाम और दक्षिणी एशियाई के अंदर में 1555 तक में फैल चुका था पूरा, ठीक है, 1555 तक में ये फैल चुका था, 1355 सॉरी 1355 तक में फैल चुका था। 1368 आते आते चीन में, चीन तक में फैल चुका था। रूस में 15वीं शताब्दी तक रूस में पूरी तरह से कब्जा कर चुके थे ये, ठीक है, मंगोलियाई का पूरी तरह से मतलब नहीं, उस समय के हिसाब से जो था चीज़ें वहाँ पे, ठीक है। और ये धीरे धीरे फिर जो स्टेप्स वासी थे और राजनीतिक पतन होना शुरू होता है, अलग अलग यहाँ पे नए नए जो आपस में ही टकराव, अलग अलग तरह की चीज़ें, और वहाँ पे ये पतन होने की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये पूरा जो आपने पढ़ा ना, ये मंगोल के बारे में ही, इनके वंशज के बारे में है, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी इस लेसन के अंदर में कुछ खास है नहीं, आप नॉर्मली इसको रफली पढ़ लीजिएगा। थोड़ा सा इनका भौगोलिक विस्तार के बारे में कि किस तरह से इनका विस्तार किया, ठीक है, कैसे ये बने, ठीक है, कितना बड़ा साम्राज्य कैसे स्थापित किया, ठीक है, वो थोड़ा सा आप इनके बारे में रफली जानकारी ले लीजिएगा, जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। कुछ खास था नहीं, जो मेन था वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, ठीक है, यही पढ़ना था इसके अंदर में। फ्रेंड्स आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको कुछ समझ में ना आए, ठीक है, तो नॉर्मली करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ से आप डायरेक्टली उसे ज्वाइन कर सकते हैं, क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, वीडियो जो एमए की होती है वो काफ़ी लेंथी बनती है, टाइम लगता है, बहुत मेहनत करना पड़ता है, सब चीज़ें चेक करनी पड़ती हैं, और सामने से अगर उस तरह का रिस्पॉन्स ना मिले तो फिर डिमोटिवेशन होता है, ठीक है, मन नहीं करता बनाने का, आगे करने का नहीं करता मन, ठीक है। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब जरूर करें और अपने सभी दोस्तों तक वीडियो का लिंक जरूर शेयर करें, जिससे उन्हें भी बेनिफिट मिले इस वीडियो का। तो friends thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best. Video को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, अपने दोस्तों तक शेयर करें। Bye bye.